आज हम कम तेल में सूजी का बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाने वाले हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा तेल मसाले की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। ये बहुत ही हल्का फुल्का स्वादिष्ट नाश्ता है। आप इसको कभी भी घर पर आसानी से बना सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम सूजी का बैटर बनाएँगे। बाउल में डालेंगे 1 कप सूजी। ये हमने बारीक वाला सूजी लिया है। अगर आप मोटे वाले सूजी लिए हैं तो उसे पीस कर बारीक कर लें। अब इसी में लगभग 1 कप दही डालेंगे। एकदम ताज़े दही हैं, खट्टे नहीं हैं। इसके बाद हम इसमें पानी डालकर इसका बैटर बनाएंगे। जितना हमने दही लिया था लगभग उतना पानी डालेंगे। अब हम सूजी को दही में अच्छे से मिलाएंगे, जिससे इसमें दही के थक्के न रहें, सूजी में अच्छे से मिल जाए। क्योंकि दही थक्केदार है इसलिए हम इसको फेंटते हुए मिला लेते हैं। वैसे तो आप चाहें दही को पहले से फेंट कर डाल सकते हैं या फिर इस तरह से डालकर मिला सकते हैं। सूजी में हमने दही को अच्छे से मिला लिया है, लेकिन अभी बैटर तैयार नहीं है। इसको हम 10 मिनट के लिए ढककर साइड में रखेंगे, जिससे इसमें सूजी अच्छे से फूल जाए। अब हम कढ़ाई में डालेंगे लगभग 1 लीटर पानी। इसके बाद हम इसमें एक जाली वाला प्लेट लगाएंगे। आप चाहें तो कढ़ाई में कटोरी लगाकर कोई भी प्लेट लगा सकते हैं, अगर आपके पास इस तरह का प्लेट नहीं है तो। अब पहले हम कढ़ाई को ढककर पानी को उबाल लेते हैं। लगभग 10 मिनट के बाद बैटर को हम देख लेते हैं। यहाँ पर सूजी फूल गया है। अब इसमें हम कुछ सब्जियां डालेंगे। एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे, एक कटा हुआ प्याज डालेंगे। इसके बाद 2 कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, और एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। ये खाने वाला मीठा सोडा है, इससे नाश्ता फूला फूला बढ़िया बनेगा। आप चाहें तो इसकी जगह इनो डाल सकते हैं। अब सारे चीज़ों को हम मिलाकर बैटर को तैयार कर लेते हैं। अब इसमें हम और पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि हमने इसमें सब्जी डाला है और नमक भी डाल दिया है। सब्जियां जो है वो पानी छोड़ेंगे, इसलिए अब इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। सारे चीज़ों को मिलाकर बैटर हमने अच्छे से तैयार कर लिया है। अब बैटर पूरी तरह से तैयार है। आप देख सकते हैं इतना गाढ़ा बैटर हमने बनाया है। अब इसको हम साइड में करेंगे। हम सूजी की प्लेट वाली इडली बना रहे हैं, तो हमने यहाँ पर इस तरह का 4 प्लेट लिया है। इसी में हम बैटर डालकर सेट करेंगे। पहले इसमें तेल लगा देते हैं। तेल हम अच्छे से प्लेट में लगाएंगे, जिससे नाश्ता पकने के बाद प्लेट आसानी से छोड़ दे। आपके घर में कोई भी प्लेट हो, आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। आप चाहें तो इस नाश्ते को कटोरी में भी बना सकते हैं। यहाँ पर हमने 2 कटोरी लिया है, इसमें भी हम नाश्ते को बनाएंगे। अब पूरे प्लेट और कटोरी में हम बैटर को भर देते हैं। इसमें हम बहुत ज़्यादा बैटर को नहीं भरेंगे, क्योंकि ये पकने के बाद फूलकर प्लेट भर जाएंगे, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा डालकर भर देते हैं।
पूरे बैटर को हमने कटोरी प्लेट में भरकर सेट कर दिया है। अब इसको हम पकाएंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर पानी अच्छे से उबल रहा है। अब इसके ऊपर से हम चारों प्लेट रखेंगे। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और इसे मीडियम आंच पर सात से आठ मिनट तक पकाएंगे। लगभग आठ मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। इसमें हम तीली डालकर चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं तीली इसमें साफ निकल रहा है, यानी कि ये पक चुका है। ये चारों प्लेट का इडली तैयार है। अब प्लेट को हम बाहर निकाल कर रख देते हैं ठंडा होने के लिए। पहले इसको हम अच्छी तरह से ठंडा करेंगे, तब प्लेट से निकालेंगे, क्योंकि गर्म रहने पर ये निकालते समय टूट जाएंगे। तो इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। यहाँ पर हमने जो कटोरी में बैटर भरा है अब इसको पकाएंगे। इसको भी पकने में उतना ही समय लगेगा। गैस को हम मीडियम में रखेंगे और कढ़ाई के ऊपर ढक्कन लगाकर लगभग आठ मिनट तक इसको भी पकाएंगे। अब ढक्कन हटाकर इसको भी देख लेते हैं। आप देख सकते हैं ये भी पक चुके हैं। अब इसको भी निकाल कर ठंडा करेंगे। यहाँ पर प्लेट अच्छे से ठंडा हो चुका है तो नाश्ते को हम चाकू से कट लगाकर निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से प्लेट से निकल गया है। बहुत ही बढ़िया मुलायम स्पंजी नाश्ता बना है। इसी तरह से पूरे प्लेट का नाश्ता निकाल लेते हैं। प्लेट से नाश्ते को हमने निकाल लिया है। अब कटोरी वाला नाश्ता निकालेंगे। यहाँ पर कटोरी भी अच्छे से ठंडा हो चुका है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कटोरी वाला नाश्ता कितना बढ़िया बना है। ये भी बहुत मुलायम स्पंजी है। अब इसको हम तड़का लगाकर सेकेंगे। गैस पर हमने एक पैन रख दिया है। पैन में डालेंगे एक बड़े चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। तेल गर्म होने के बाद अब इसमें हम डालेंगे दो छोटी चम्मच राई और एक छोटी चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। राई और तिल को अच्छे से भून लेते हैं। जब राई अच्छे से चटक जाए तो समझ लीजिए भुन चुका है। राई और तिल अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डालेंगे थोड़े से करी पत्ता। करी पत्ता को थोड़ी देर भून लेते हैं। इसके बाद डालेंगे थोड़े मसाले। अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मसाले को मिलाते हुए एक मिनट तक और भुनेंगे। मसाले को हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम नाश्ते को रखकर सेकेंगे। यहाँ पर हमने जो प्लेट वाला नाश्ता बनाया है तो पहले इसको हम सेकेंगे।
इसको हम इस तरह से दाबते हुए मीडियम आंच पर सेक लेते हैं। ज़्यादा नहीं, बस इसको हम तीन से चार मिनट तक दोनों तरफ सेकेंगे। वैसे तो आप चाहें इस नाश्ते को बिना सेके खा सकते हैं। इसको आप चाहें तो सेक कर खाएं या फिर बिना सेके खाएं, ये दोनों तरह से खाने में अच्छा लगता है। अब ये नाश्ता सिक गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकालेंगे और इसी तरह जो कटोरी वाला नाश्ता है उसको भी हम सेक लेते हैं। यहाँ पर हमने पूरे नाश्ते को सेक लिया है। अब ये सूजी का नाश्ता खाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इस नाश्ते के लिए हमने यहाँ पर दो तरह की चटनी बनाया है। एक चटनी हमने टमाटर मूंगफली पकाकर बनाया है और एक नारियल मूंगफली की चटनी बनाया है। आपको जो पसंद है आप उस चटनी के साथ इसे खा सकते हैं। एक नाश्ता हम तोड़कर दिखाते हैं कि ये कितने मुलायम हैं। तोड़ने के बाद आपको पता चल रहा होगा कितना बढ़िया मुलायम नाश्ता बना है। सूजी का यह नाश्ता हमारा बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट बना है। ये बहुत ही आसान नाश्ता है। आप इसे किसी भी समय पर आसानी से घर पर बना सकते हैं। आप इस तरह से यह नाश्ता घर पर ज़रूर बनाएं। यह नाश्ता घर में सभी को बहुत पसंद आएगा।